आख स्टूंडेंट्स दा स्वागत है है आज जैसे कि कुकिंग देविच इंट्रडरेक्शन टू धी फॉड प्रेड़क्शिन डिपार्डमेंट वारे शेरे चनना पामागि या जिस फूरे ४ारे जा देख भी प्रेड़क्शन डिपार्डमेंट की है सो आओ स्लाइड शुरू कर देया है सो साथ तो पहले नंबर ते लेवल्स ओफ स्किल एंड एक्सपीरियंस एस तो पाव हे है कि एक्सपीरियंस ते स्किल ते बेश ते जड़े असी स्टाफ कम करदा उना ते लेवल की हुं देया है और कह रहे हैं जिवे लिखिया होया है इस किल रिक्वाइड इस डपेंड ओन दी रिस्पोंसिबिलिटीज ओफ वेरियस विद योव लेवल एंड दी काइंड ओफ फूड प्रिपेर्ड दी क्वालिफिकेशन ओफ किचन पर्सोनल can vary from a hotel to hospital or a fast food outlet or a fine dining outlet कह रहे हैं की responsibilities दे अधारित हुँ दिया उदी योव लेवल ते अधारित हुँ दिया ओधी skills दे अधारित हुँ दिया ओधी qualification दे अधारित हुँ दिया की ओधा लेवल केड़ा है कें तो पाफ की स्किल ते एक्सपीरियंस ते नाल नाल ओदा लेवल बादा जानदा है सो तेन लेवल है देवेचे दसे गए ने केड़े केड़े ने सुपरवाइजरी लेवल जिन्नों मैंजेरियल लेवल भी कहन दे है टेक्निकली लेवल इसकिल्ड एंट्री लेवल सो जिवे पहला आत उसी देख रहे हो सुपरवाइजरी लेवल जा मैंजेरियल लेवल देवेचे केड़े हुं देने इस लेवल नेड्स नोट ओनली लोट ओव सुपरविजन बट आल्सो मैंजेरियल एट्रीव्यूट्स केह रहेने की ए लेवल देवेचे सिरफ सुपरवाइज करना नी हुं दा एक मैंज करन दे गुन भी जेडे हुं देने ओ हुं देने अलोंग एक्स्पेरियंस विद स्ट्रोंग नोलज इन अल अस्पेक्ट्स फूद प्रोडक्शन इस बेसिक नसेस्टी अट इस लेवल इट रिक्वाइज स्किल तो मोटिवेट दे ब्रीज वर्किंग अंडर हुं सो एदा मतलब एह है कि एक्सपेरियंस दे नाल नाल एक स्ट्रोंग नोलज होना मतलब कि बहुत ज़्यादा जानकारी होना के दे रिलेटेड ओल अस्पेक्ट ओफूड प्रोड़क्शन फूड प्रोड़क्शन दे सारे जो भी तरीके ने सारे जिनने भी मिलदा है जिवे एक्जैम्पल एक्जीक्यूटिव शेफ टे जेड़ा सू शेफ है ओ हुंदे ने दूसरे नंबर ते टेक्निकली स्किल्ड आगिया टेक्निकली स्किल्ड ती अगर असी गाल करिये ए जेड़ा स्किल्ड है ए बेसिक प्रोड़क्शन ते तोर दे उते अट दी लेबल ओफ बेसिक प्रोडेक्शन इस केरीड आउट लिक्या होया है, इस सेक्षिन ओफ दी ब्रिगेड इस दी बैकबोन ओफ दी किचन, जो ए जेड़ा सेक्षिन होंदा है, ए किचन दी बैकबोन अखोंदा है, क्योंकि the main knowledge and skill required are those necessary to produce dishes, क्योंकि ए जेड़ा है, ए डिशेज जो प्रोड्यूस करदा है, डिशेज मनो होंदा काम करदा है, ए डिपार्मेंट सेक्षिन ता पार्टिज दे वेचे बंडिया होंदा है, ए डिशेज प्रोड़ाइड करदा है, ए गुड़ वर्क रिलेशन विद फैलोज कोलीग्स is very important at the level to perform the jobs required, कि ए जेड़े ने जो भी कम इंड़स्ट्री दे बेचे चलता है, ओदे बेचे जिनना भी वर्क होंदा है, स्केल्ड वर्क होंदा है, जान नोलज वर्क होंदा है, कि चन्द related sections दे इंचार्ज कहोंदेने और टेक्निकली लेवल दे कम शेफ दे पार्टी दा जैमी शेफ दे पार्टी ही करते हैं, क्योंकि एनन्ट टेक्निकली नोलज होंदी है, एंत्री लेवल ङए एंत्री लेवल दे बेचे कि इमदा है, कि एदे बेचे नो, एड दिस लेवल नो पार्टिकुलर स्किल्ज और नोलज इड रुक्वाइड मतलब ज्यादा जान करीजा स्किल्दी लोड नी पेंदी यह दे विच सिरफ गुड एटिट्यूड होना चाहिदा है इस लेवल दे विच जो है योब्ज दी गल करिये कहरे ने एड दिस लेवल दे परसोनल आर असाइन जोब इन दी कोमिसरी कमिसरी मतलब कोमिक दी यॉब्ज जे ट्रेञ न तो अपर हुं दीया और दी वैजिटेवल प्रिपरेशिण एरिया और स्टिवर्ड दिजया फिर बेजिटेवल दी प्रिपरेशिंट प्रिटींग कटिंग अगारा हो गई ज they are given more complex task for skills, tools and promoters to the next level वे होली होली करके एना नो कॉमिक तो बाद शेफलाइन वल तोर दिता जानता है क्योंकि श्किल्स दोर ने बाद दिया जानता है एक्जांपल तोर उतेना ने ट्रेनी दस्या है की ट्रेनी जिवे हुंता है एंट्री लेवल तो शुरू हुंता है उस तो बाद किचन युनिफॉर्म दी गाल करिये तक इंपोर्टेंस ओफ युनिफॉर्म दे की है ए जो वन ओफ दी मोस्ट इंपोर्टेंट असपेक्ट ओफ और गेनिजशन ए बोट ही मतलब महान में पार्ट कहलो एक ओर्गेनिजशन दा मत पूर्न अंग है दी में फंक्शन ओफ दी युनिफॉर्म इस तो लुक ए परसन लाई हुंदी है पता लागदा है कि ओ वो दा फंक्शन शेफ प्रिप्रेशन करना है इस करके ए परसनेलिटी नो भी साथे प्रोफेशन नो भी दिखांदा है उनिफॉम गिव्ज जू एन इडेंटिटी इट मेक्स शेफ लुक्स लाइक शेफ एक इडेंटिटी बनुदा है जिए शेफ ट्रैस सेफ बनुदा है इट इस वो शोज दी यूनिटी ए यूनिटी नो शो करदा है एंड हैंस क्रियेट टीमवर्क अमोंग ओल एंप्लोईज इस सारे एंप्लोईज दे वेचे एक यूनिटी नो बनुदा है क्योंकि ड्रैस जेडिया ने ओ ग्रियेटिव इस सब इको तरह दी फिलिंग जो है टीम दे विचे काम करन दी हो उन्दी है हुन शेफ यूनिफॉर्म जा किचन यूनिफॉर्म दे विचे की की हुन्दा है ओ देखाई देरिया है जीवे कह रहे हैं इस शेफ कोट और शेफ जैकेट हुन्दी है इस शेफ पैंटो जाफ हुन दा ए एन एपरन हुन दाया शूज हुन दे आ थे कीचन ड़स्टर हुन देआ अगर आसे शेफ को आशेफ यूड शेफ जैकेट दी आल करें ए जीड़ा सीफ कोट है यहेए वस्ट ब्लांं इन फ्रेंच विच वीरीम है वीच वीच गरत यूनिज आ सिशेफ द् में पार्ट कहलो मोस्ट इंपोर्टेंट बहुत मतपुर्ण पार्ट है एदा जे काम कहली है शेफ कोड़ा ए प्रोटेक्ट करता है हीट तो जा कुकिंग रेंजर तो जो बचोंदा है कि कोई हीट बगएरा जा गरम चीज जड़ी हागी साथ इस्रीर देवते ना डिगे कि एक कोट जेड़ा हुंदा डवल कोटेड हुंदा है जेदे कार्न की या कि जो जलन तो ए बचिया रिंदा है ते शेफ नो कोई भी किसे तरह दी इंजरी जाँ फिर कैल वो साट नहीं लग दी शेफ पैंट दी काल करिए बलैक जाए चेक कलर्ड हो सकती है इंड़ पैंड का कावर करन दे लेए प्रोटेक्ट कर दिया शेफ नो हीड तो शेफ कैप दिगाल करिए युनिफॉर्म दा मेन पार्ट जाब मेन पर पज ए है कैप दा कि बाला नो प्रिवेंट हेर फाल इन दी फूड कि बाला नो फूड बेच डिगा तो बचोणा इस दा मुख आंग है एक डिजाइन की एद्ना किती हुन दिया है कि तो हड़ा जड़ा पसीना भी है गाया ओभी किजन वेचे काम कारते समय अब जॉब कार लेंदी है धले नी डिगन दिगन दि एक जो रॉयलिटी और टू दी परसन वर्किंग है शेफ एक रोयल नैस भी दे नेके आले दवाले बने आँ अंदा है गिड़ा फ्रेंट दे उतेरी नोट लगी हुन धी है जिवे ताइदी हुन धी है ये ट्रेडीशनीली एदा काम गले दे आ ररे प्रसीदे नू सोकना हुन दा है ये वी वाख वाख रंगा दे हुन देनें ये जेडे दिखाउं अपरन दिगाल करिए एवी ठिक कोटन फैब्रीक दा बने अंदा है वेस्त दुआले बन देयां से एजड़ा है गार एवी सान्नु नीजनु साड़े प्रोटेक्ट कारदा है के तो गरम लीक्वेड डुलन तो कि साड़े उते कोई गरम लीक्वेड जाएड़ी है साड़े उ अंदेटि हों तो भी बचोंता है शेफ पैंट लालो ट्रावजर लालो जाहां फिर शेफ रेपी निफॉन नो डर्टि हों तो भी बचोंता है मतलब गंती हों तो बचोंता है सूज दी करिए और किटन दे फेचल सूज पोने बहुत जाड़ा जूरूरी ने एक काले डस्टर वी जेडे ने यूनिफॉर्म दा मेन आंग मने गई ने की मत पुर्ण आंग ने जरो शेफ काम कारे हुंदा है ओ की हुंदेने थिक के कोटन देम खुर्म ऩौाँ cabinet का लिख यूज करें मेन कम औ ignoran कि यूपमेंट करना टेवलों नुवाइब करना यूटेंशवलों ग्यूज नोकॉन्स्रे जी नो नो साफ करना है तो नो ए आपने आपनों साफ यूज यूजिझार्व करना वlagen करना हुणसयुर्म आपनों साफ रखना बोडी नो अपनी साफ रखना नो परसनल हाईजीन किया जानता है तो एज जिज्जां याद रखें नहीं है तो अब बहुत बहुत तनवाद वीडियो देखकें दे लेए फिर मिलांगे तनवाद होंदे हो इजाज़त सस्रीकार